haryana सरकार और किसान संगठनों के बीच आज बैठक होनी है। प्रधान सचिव राजेश कल्लर के साथ ये किसानों की मीटिंग होगी। अहम बैठक में कई मांगों पर चर्चा होगी। बैठक में कई किसान संगठनों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वक्त की बड़ी जानकारी। राज्य सरकार और किसान संगठनों के बीच बैठक होने जा रही है, जब से पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट का फैसला आया है शंभू बॉर्डर को खोलने को लेकर और उसे क्लियर करने को लेकर। अब हम आपको ये दिखा देते हैं किसानों की मुख्य मांगे क्या है। किसानों को एमएसपी मिले, लागत का डेढ़ गुना दाम देने का कानून बने, फसल खरीद में शर्तें हटाई जाए, ये मांगे किसान की। तय समय पर फसलों का भुगतान किया जाए, ये भी किसान मांग कर रहे हैं। मुआवजा देने की प्रक्रिया को सरल बनाया जाए, मुआवजे के लिए पांच एकड़ की शर्त को हटा दिया जाए, मुआवजा राशि को बढ़ाने की मांग किसानों की तरफ से की जा रही है। बिजली संशोधन कानून रद्द करने की मांग किसान कर रहे हैं। हाई टेंशन पावर लाइन के मुआवजे की पॉलिसी बने, प्रदेश में 300 यूनिट बिजली फ्री दी जाए, लंबे ट्यूबवेल कनेक्शन जल्दी जारी किए जाए और बीमा कंपनियों की मनमानी शर्तों को हटाया जाए, ये किसानों की मांग है। हिसार के सत्ताईस गांव का बकाया बीमा क्लेम देने की मांग किसान कर रहे हैं और सबसे बड़ी मांग तो उनकी यही है कि उनकी फसल की खरीद को लेकर कानून बनाया जाए। एमएसपी की गारंटी की मांग किसान कर रहे हैं। ये वो मुख्य मांगे हैं किसानों की जो ग्राफिक्स के जरिए हम आपको दिखा रहे हैं। और इन्हीं मांगों के तहत दिल्ली की तरफ किसान बढ़ भी रहे थे, उनको शंभू बॉर्डर पर ही रोक दिया गया था और फिर उसके बाद पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट का फैसला आता है और अब सरकार के बीच में और किसानों के संगठन के बीच में ये बैठक होने जा रही है। वहीं सरकार से वार्ता के लिए चंडीगढ़ पहुंच चुके किसान नेता, क्या कुछ कहना है उनका, सुनाते हैं आप।
haryana सरकार और किसानों के बीच एक बार फिर से बातचीत होनी है। कई किस, किसान संगठन के नेता चंडीगढ़ पहुंचे हैं, जहां haryana सरकार के अधिकारियों के साथ बातचीत की जाएगी। क्या कुछ मांगे लेकर इस बार किसान नेता पहुंचे हैं, हम इनसे बात करते हैं। हमारे साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कई किसान नेता मौजूद हैं। मान साहब, सबसे पहले आपसे बात करना चाहूंगा, आप चंडीगढ़ पहुंचे हैं, आ, क्या कुछ मांगे हैं, कौन कौन सी मुख्य मांगों पर चर्चा की जाएगी और बात करने के लिए कौन कौन अधिकारी आपसे आ रहे हैं?
और देखिए, सरकार के बुलावे पे आज जो हमारा संयुक्त किसान मोर्चा haryana है वो यहाँ चंडीगढ़ पहुँचा है और बारह बजे में मीटिंग शुरू होगी। जो राजेश खुल्लर जी हैं, जो उनके सेक्रेटरी हैं सरकार के, उनके बुलावे पर हम यहाँ आए हैं और हमारी छब्बीस सत्ताईस के करीब डिमांड्स हैं। मुख्य रूप में उसमें एमएसपी का है, कर्ज मुक्ति का है, बाढ़ का है और बहुत सारे उसमें आज मुद्दों पर चर्चा होगी जो लंबित भी है हमारे का काफ़ी सालों से आंदोलन के दौरान के लंबित मामले हैं और उनको लेकर के आज चर्चा करने के लिए आए, तो चर्चा करेंगे सरकार से।
एक जो एमएसपी का मुद्दा हालांकि वो तो बहुत पहले से चला आ रहा है, लेकिन अब मुआवजे के मुद्दे भी सामने आए हैं कि haryana में किसानों को मुआवजे नहीं मिल रहे हैं। हालांकि सरकार यही कहती है कि ऑनलाइन सबके अकाउंट में पैसा भेज दिया जाता है और मुआवजा किसानों को दिया जा रहा है।
नहीं, इसमें तो बहुत सारी दिक्कत है, ये बताएंगे हमारे साथी, इनकी साइड में ज़्यादा नुकसान हुआ है और अभी तो कहीं तीन साल का बकाया पड़ा, कंडीशन लगा दी कि मेरे किले तो दस हैं, और ख़राब हो गए, मिलेगा पाँच एकड़ का। तो इस तरह की जो अनाप शनाप ये शर्तें लगा करके जो मतलब उलझा रहे हैं किसान को, आज उन सभी बातों को यहाँ उनको बताएंगे और उनको कहेंगे इनको हल करो, परेशान ना करो किसान को।
शंभू बॉर्डर को लेकर भी मामला चल रहा है, हाई कोर्ट में भी बात हुई, सुप्रीम कोर्ट तक चर्चा हुई और हाई कोर्ट ने तो कहा भी इसको खोल देना चाहिए शंभू बॉर्डर को, हालांकि सरकार ने अभी तक खोला नहीं है, समय से पूरा हो गई एक हफ्ते की, उसको लेकर क्या कुछ बातचीत होगी और आपकी तरफ से क्या मांग है?
नहीं, वो देखो फिलहाल तो मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट में है, उन, उसका वो संज्ञान ले रहे हैं और रास्ता तो किसान ने नहीं रोका ना, हम तो, तो दिल्ली जा रहे और सरकार बैरिकेडिंग करके किले गाड़ करके रोक, बताओ रास्ता ये किसने रोका? ये बात समझ लेने की है। लेकिन सरकार का जो तंत्र है वो ये दुष्प्रचार करता है कि किसानों ने सड़क जाम कर दी। भाई दिल्ली हम सबकी है, देश की, दिल्ली जाकर के सब अपनी बात कह सकते हैं, तो किसान को क्यों रोक लिया जाता है? और ये बड़े अच्छी बात है, मैं स्वागत करते हैं माननीय हाई कोर्ट का, उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट कहा जाने दो नारेबाजी कर अपनी बात कह के आ जाएंगे ये। तो ये जो रास्ता रोकने में क्लियर आपके चैनल के माध्यम से कह देना चाहता हूँ कि ये किसान को बदनाम, आंदोलन को बदनाम करने की साजिश, ताकि जनता में ये सवाल है भाई किसान है सड़क रोक देते हैं, हर भाई हम खेती करते हैं, हम सड़क नहीं रोकते, हमें अपनी बात कहने दीजिए और हमारी बात सुनिए और हमारे जो मांगे हैं उनको बैठ करके बातचीत करिए, हम अपने घर लौट के चले जाएंगे।
जी नैन साहब, आपसे भी पूछना चाहूँगा क्योंकि अब आ, आ, बताया गया कि आ, जो रास्ता रोका गया है वो तो पुलिस ने रोका है, सरकार ने रोका, किसानों ने नहीं रोका, लेकिन सरकार का यही कहना है कि रास्ता हम खोल दें लेकिन कानून व्यवस्था खराब हो सकती है, सड़कें जाम हो सकती हैं, किसान ट्रैक्टर ट्राली लेकर आएंगे, बड़ी संख्या में आएंगे, इस वजह से रास्ता बंद किया गया है।
किसान देश का नागरिक है, ये कभी भी देश में अशांति नहीं फैलाता है और ना ही कभी किसानों के द्वारा अशांति फैलाई गई है। किसान देश का नागरिक है। सरकार कहती है कि एक देश एक मंडी, अपनी फसल को कहीं भी बेचना चाहे तो बेच सकता है और वो फसल हमारी haryana प्रदेश की फसलें haryana की मंडियों में ही नहीं बिक रही हैं। उन समस्याओं को लेकर किसान अपनी आवाज़ उठाने के लिए दिल्ली जा रहा है, ना कि कोई दिल्ली को तोड़ने के लिए जा रहा है। अपनी आवाज़ देश के प्रधानमंत्री तक, haryana प्रदेश के मुख्यमंत्री तक, ये एक किसान का ये नहीं है कि वो उग्रवादी है, अलगाववादी है, आतंकवादी है। सरकार के द्वारा हमारे को भिन्न भिन्न तरह के उपनाम दिए गए। आंदोलन में जो भी तेरह महीने का किसानी आंदोलन चला, उसमें एक भी किसान के द्वारा सरकार की संपत्ति को एक पैसे का भी नुकसान किसी समय नहीं पहुंचाया गया। सरकार के द्वारा प्रचारित किया जाता रहा। आज भी हमारे को सरकार के द्वारा, हमने रोहतक में जो पिछली चौदह तारीख को मीटिंग की थी, सरकार को अल्टीमेटम दिया था कि चौदह तारीख तक, बीस तारीख तक सरकार किसानों से, संयुक्त किसान मोर्चा से बात कर ले, अन्यथा किसान अपने फिर भाई कोई धरना प्रदर्शन जो भी किसानों से बन पाएगा वो करेगा। ये अच्छी बात है, सरकार के द्वारा किसानों को बुलाया गया और आज यहाँ जो बातचीत होगी, वो किस निष्कर्ष पर होगी, कितनी बात होगी, वो तो भविष्य के गर्भ में है।
जी, एक सवाल आपसे पूछना चाहूँगा कि अगर सरकार ये भी कहती कि अगर किसान ये आश्वासन दें कि दिल्ली में वो जाएंगे और वहाँ पर कोई आंदोलन नहीं होगा, एक एक जगह उनको दे दी जाए कि वहाँ बैठकर वो आंदोलन कर सकते हैं, सड़क पर ना बैठें, उसके लिए किसान सहमत होंगे?
देखिए, बात ये है, जब ये जो आंदोलन चला था, ये आंदोलन कोई एकदम तो नहीं चला। पहले इन्होंने अल्टीमेटम दिया था कि हम तेरह तारीख को, तेरह फरवरी को जो है मार्च करेंगे। उससे पहले सरकार ने ये कार्रवाई करनी चाहिए थी, बातचीत करनी चाहिए थी, इनको बुलाना चाहिए था, बुलाया भी था, लेकिन वो चीज़ें नहीं हो पाई जो होनी चाहिए थी। तो अभी आ, ये क्या करेंगे, जो इन्होंने मांग रखी थी, क्या उनकी मांग मानी पूरी कर दी क्या? अगर उनकी मांग मानी पूरी कर देते हैं तो किसान का क्या ज़रूरी कि वो तो दिल्ली जाएगा, किस लिए जाएगा? वो तो मजबूरी बस जाना पड़ता है। अपनी आवाज़ यहाँ तो सुनते नहीं है, तो दिल्ली जाएंगे क्यों? केंद्र के मुद्दे हैं सारे। और ये तो जो है पंजाब से निकल रहे थे, haryana को बीच में रोकने का जो है कोई औचित्य तो था नहीं, लेकिन वही हाथ में इन्होंने रोका गया है और इतनी जातियाँ की गई हैं जो नहीं होनी चाहिए थी।
तो मतलब अगर अगर सरकार बॉर्डर खोल दे तो किसान शांतिपूर्वक तरीके से दिल्ली जाएंगे और अपनी बात वहाँ पर रखेंगे, सड़कें जाम नहीं होंगी वहाँ पर इस बार।
देखिए, सड़कें जाम होंगी या ना होंगी ये इसके बारे में अभी नहीं कह सकते। सड़कें जाम होंगी तो भी प्रशासन की जो है लापरवाही के कारण होंगी, जाके ना के किसानों के कारण होंगी। रही बात अभी वो दिल्ली जाएंगे या क्या करेंगे, वो वहाँ का नेतृत्व जो है वो तय करेगा जब रास्ता खुल जाएगा तो। लेकिन ये स्पष्ट तौर पे है कि किसानों ने कोई भी रास्ता ब्लॉक नहीं कर रखा है, ये कर रखा है तो प्रशासन ने और शासन ने किया हुआ है।
जी, एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि अब चर्चा होगी, शंभू बॉर्डर को लेकर भी चर्चा की जाएगी, सरकार अपनी दलीलें पेश करेगी, आपकी ओर से अपनी बात रखी जाएगी, तो आपकी तरफ से क्या तैयारी है कि ताकि सरकार को आप कन्विंस कर सकें कि सरकार रास्ता खोले और कानून व्यवस्था बनी रहेगी, कोई दिक्कत इसमें नहीं आएगी?
देखिए, पहली तो बात यह है कि शंभू बॉर्डर का आज इस वार्ता में कोई एजेंडा नहीं है। ये संयुक्त किसान मोर्चा और वो संयुक्त किसान मोर्चा है राजनीति का, उसका नेतृत्व वो हमारे दूसरे साथी भाई कर रहे हैं और ऐसा कोई तय नहीं है कि हम उस संबंध में आज यहाँ चर्चा होगी। और रही बात यह कि सरकार दिल्ली जाने का मतलब मौका क्यों दे रही है? बात करें, बात करके समस्या को समाधान करें। एमएसपी खरीद गारंटी का कानून ही तो मांग रहे हम, यही तो करें कि हमें गारंटी तो मिले एमएसपी की, तो सरकार दे दे, क्यों जाएंगे दिल्ली किसान? सरकार बात करती नहीं, बात करती है तो टालती है, तो फिर तो आंदोलन होना निश्चित है। और उसको सड़क रोकने का महत्व दे करके रो करके इस जो मतलब किया जाता है, दुष्प्रचार किया जाता है, उस दुष्प्रचार के लिए हम ये कहना चाहते हैं सभी नागरिकों से कि ये हमारी वजह से नहीं है, सरकार की नालायकी की वजह से ये रास्ते रुकते हैं। सरकार जब सुनती नहीं तो फिर मजबूरी में आंदोलन करना पड़ता है।
haryana सरकार तो ये कहती है कि हम haryana में चौदह फसलों पर एमएसपी दे रहे हैं, अलग कानून नहीं है लेकिन फिर भी चौदह फसलों पर दे रहे हैं जो देश में सबसे ज़्यादा है। उस बात की तारीफ करेंगे सरकार की, haryana सरकार की?
नहीं, आप ये बताओ, सरसों कहाँ एमएसपी पे बिकती है, बाजरा कहाँ एमएसपी, फिर ये भावांतर लेकर आ, आ जाते हैं, फिर ये भावांतर का भी पैसा नहीं है किस, किसानों को देते हैं कोई नहीं। यहाँ यही हम कहते हैं कि जो आप एमएसपी दे रहे हो उसकी हमें खरीद की गारंटी दो, ये गारंटी दे नहीं रहे। और ये सारा बिहार का इतना सारा चावल आ करके यहाँ सारा ये बेचते हैं ये, ये लोग, तो ये सारे ये इनकी लापरवाही है। हम ये कहें हमें एमएसपी खरीद गारंटी का दो, देश के किसान मजदूर को जो आपकी लापरवाही की वजह से जो कर्ज चढ़ा है मजदूर किसान पर उसको मुक्त करो, कर्ज मुक्त करो। तो ये हमारी मुख्य डिमांड है। सरकार बैठ कर बात करे, हल करे, हल हो जाएगा तो हम आराम से खेती करेंगे, हमें क्या जरूरत है सड़कों पर बैठने की। कौन इतना अपने घर से फालतू आदमी है जो सड़क पर बैठ कर राजी है? सड़क पर बैठना कोई आसान है? अब इतने महीनों से तेरह महीने पीछे साढ़े सात सौ किसान हमारे करीब उसमें बलिदान हुआ, वो वो तो पीड़ा हमारे अंदर ही है ना। ये सरकार पीड़ा नहीं समझती किसान की, ये कारपोरेट की सरकार है, ये किसान मजदूर की सरकार नहीं है। ये तो दावे कुछ भी करते रहे, उन वो सारे मतलब झूठे दावे हैं सरकार के।
जी शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ कई किसान नेता, आप कुछ कहना चाहते हैं?
ठीक जी, ऐसा है, सरकार ने आज जो यहाँ हमारे को बुलाया है वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी से हमारी बातचीत होनी है। और ये दो मोर्चे हैं देश में, एक आखिर ये संयुक्त किसान मोर्चा है जिसके हम प्रतिनिधि हैं, haryana का है, और दूसरा है राजनीतिक नाम से है, जो बॉर्डर पर लोग बैठे हैं वो हमारे दूसरे संगठन के साथी हैं और उनकी बात बातचीत वही करेंगे। लेकिन हम ये चाहते हैं कि एमएसपी पे कानूनी गारंटी मिले और लागत का डेढ़ गुना दाम स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश के अनुसार मिले। इसके साथ ही हम ये भी कहते हैं कि प्रोक्योरमेंट या जो खरीद है वो पूरी की पूरी सरकार करे ताकि हर आदमी को भोजन की गारंटी भी मिले, क्योंकि सरकारी गोदाम में यदि स्टॉक होगा, अब जैसे आपने देखा एक महीना पहला गेहूं के रेट अब बढ़ गए थे, लेकिन जैसे ही रेट बढ़े सरकार ने कहा कि हम दस हजार टन गेहूं अपने स्टॉक से निकाल रहे हैं और उसी दिन तीन सौ रुपये टूट गया। स्टॉक निकाला भी नहीं बल्कि बयान देने से ही टूट गया। तो जब सरकार के एफसीआई के गोदाम में ज़्यादा अनाज होगा तो सामाजिक सुरक्षा मिलेगी, सबको भोजन की गारंटी मिलेगी। हम केवल अपने लिए बात नहीं कर रहे बल्कि पूरा समाज की निर्भरता है इस पर। मंडियां बनी रहे, मंडियां में लाखों लाख लोग काम करते हैं और खाने की गारंटी सबको मिले।
सस्ता सुलभ मिले, फ्री दे, सरकार की मर्जी है, हमें एमएसपी दे दे, लागत का डेढ़ गुना दाम और उसकी खरीद की गारंटी। इस बात के लिए हम बात करने आए हैं। अच्छी बात है यदि सिरे चढ़ती है, और क्योंकि किसी भी बात का समाधान तो मसला कोई हो चाहे बातचीत से होता है, इस बात करेंगे और आपको थोड़ी देर बाद बताएंगे कि हमारे साथ क्या बात और किस ढंग से हुई है, क्या निकल सकता है। धन्यवाद।
तो ये तमाम किसान नेता जो चंडीगढ़ पहुंचे हैं, सरकार के साथ बातचीत की जाएगी। उन्होंने कहा कि सरकार एमएसपी की गारंटी दे, एमएसपी कानून बनाए, मुआवजे को लेकर काम करे और अगर सरकार हमारी मांगे मान लेती है तो कोई विरोध नहीं है सरकार का। शंभू बॉर्डर को लेकर कहा कि अगर हमारी जो मांगे हैं अगर सरकार पूरी कर दे तो किसानों को दिल्ली जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और किसान अपने खेतों में काम करेगा और दिल्ली जाना किसानों का लक्ष्य नहीं है, सिर्फ अपनी मांगा मांगे जो है वो सरकार से मनवाना चाहते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट राहुल दीवान के साथ विजय राणा, जी मीडिया, चंडीगढ़।